नमस्कार, मैं Mamta Bajpai आप सबका बहुत बहुत आप सबको बधाई देती हूँ। हैप्पी सावन, हैप्पी रक्षाबंधन। आप सब खूब खुश रहें, इंजॉय करें और हमारे चैनल को इसी तरह से देखते रहें। मुझे बहुत खुशी है कि आप लोग मेरा चैनल बहुत अच्छे से देख रहे हैं और मुझे आगे बढ़ा रहे हैं, इसके लिए धन्यवाद आप सबको। और अब मैं आज बात करूंगी मायके की। वाह वाह, क्या बात है, मायके की बात होती है तो फिर बात ही अलग होती है। देखो, सब बातों में बात अलग है मायके की। नैहरवा में होए राजा कित्तो निको लागे। तो इसी पे मैं एक पहले कजरी गीत आपको थोड़ा सा सुनाऊंगी कि एक बेटी अब विदेश में है तो अपने पति से क्या कहती है। सावन रुत आई राजा के तो को लागे, सावन रुत आई राजा के तो को लागे, चेहरे में रहिए विदेशे में रहिए, शहरे में रहिए विदेशे में रहिए, नैहरवा में होए राजा की तो निको लागे, नैहरवा में होए राजा की तो निको लागे, सावन रुत आई राजा की तो निको लागे। वो मेला में झूले ओ बम्बैया के झूले, वो मेला के झूले बम्बैया के झूले, वो अम्बुआ की डाल राजा कितनी की लागे, वो अम्बुआ की डाल राजा कितनी की लागे, सावन रुत आई राजा कितो निको लागे। तो ये है सावन रुत की बहार, हरा हरा सब कुछ हरा हरा दिखाई देता है। तो हम ये कहेंगे आप सबसे कि भाई अपनी बेटियों को ज़रूर सावन में बुलाएं, उनसे कहें अगर वो जॉब करती है वो छुट्टी लें किसी भी तरह से, सावन में ज़रूर अपने घर आएँ, क्योंकि और पहला सावन तो हर बेटी को अपने मायके में ही पूरा एक सावन का महीना रहना चाहिए और नाग पंचमी, रक्षाबंधन सब मायके में करना चाहिए। क्योंकि कहते हैं कि जिस साल बेटी की शादी होती है तो कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि किसी-किसी घरों में जो है पैसे की कमी आ जाती है या कोई बीमार रहने लगता है, क्योंकि बेटियां लक्ष्मी होती हैं, उनके पैर अच्छे होते हैं, तो इसलिए लड़कियों को जब आप सावन में बुलाते हैं पहले सावन में तो घर फिर से हरा भरा हो जाता है। इसलिए हम बेटियों से भी कहेंगे कि सावन में मायके ज़रूर जाएं, जिससे हमारा मायका हमेशा हरा भरा बना रहे, सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें और सब अच्छा बना रहे।
अच्छा दूसरा रीज़न ये है कि जब भी कहते हैं कि ये सावन के महीने में यदि लड़कियाँ गर्भ धारण करती हैं तो क्या होता है कि बच्चे थोड़े से मानसिक रूप से अस्वस्थ पैदा होते हैं। तो इसका भी एक रीज़न है, आयुर्वेद कहता है कि सावन के महीने में लड़कियों को मायके रहना चाहिए, जिससे कि ये रहता है कि देखो बच्चे की बात है, पूरे ज़िंदगी का, लाइफ की का सवाल होता है, हमारा बच्चा स्वस्थ हो, आपका बच्चा स्वस्थ हो, सभी के स्वस्थ हो। इसलिए अगर हम इन चीज़ों को थोड़ा सा रीति रिवाजों को, इन चीज़ों को दिमाग में रखें और इन सब चीज़ों को रखते हुए आगे बढ़ें तो हमारा फ़ायदा है। क्योंकि बहुत चीज़ें हम लोग भूल गए पुरानी चीज़ें, उन चीज़ों का ध्यान में नहीं रखते हैं तो ये सही चीज़ नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे अब सावन में है, महीने में अपने मायके में है, पानी बरस रहा है और हमारा मन कर रहा है हम बाहर जाएँ, बाहर घूमें तो घूम रहे हैं और ससुराल में थोड़ा सा बंधन होता है, थोड़ा सा लड़कियों को तो होता ही है, ये सभी लोग जानते हैं। वैसे आजकल कम ही बंधन है, पहले ज़्यादा होता था, लेकिन फिर भी ससुराल और मायके में ये फ़र्क होता है। तो जैसे एक कजरी गीत और है कि घिरे आई रे बदरिया, लेके काले अंधियरिया, ओ मिलके गाए सब कजरिया संग में झूम झूम के, मिलके गाए सब कजरिया संग में झूम झूम के। घिर आई रे बदरिया, लेके काले अंधियरिया, मिलके गाए सब कजरिया संग में झूम झूम के, मिलके गाए सब कजरिया संग में झूम झूम के। खेतों में चुप अरे पेड़ों पर झूले पड़ जाए, सब सखियाँ झूलन को जाए। पेड़ों पर झूले पड़ जाए, सब सखियाँ झूलन को जाए। ओ झूला झूले, ओ झूला झूले मिलकर पैंग बढ़ाए झूम झूम के। झूला झूले मिलकर पैंग बढ़ाए झूम झूम के। ये रही हमारी कजरी गीत। और दूसरी बात हम ये भी कहेंगे कि आजकल थोड़ा सा ये भी हो गया है कि जो एकला परिवार हो गए, अकेले अकेले लोग रहने लगे और पति पत्नी और बच्चे तो उससे थोड़ा सा समय कम लोगों को मिलता है। पहले तो भाई ऐसा नहीं था, परे, परिवार भरे पूरे थे, एक साथ सब लोग रहते थे, उसका आनंद ये था कि बच्चों को छोड़ के, पति को छोड़ के और मायके चले जाओ, महीना पंद्रह दिन के आराम से रहो। लेकिन अब थोड़ा सा इन चीज़ों का बंधन हो गया है कि आप किसके सहारे उनको छोड़ के जाएँगी जब आप अलग रहने लगे तो।
तो इसलिए आप कोशिश करिए कि अपने फुल फैमिली के साथ रहिए, जिससे उसका अलग मज़ा होता है फैमिली का और अकेले रहने का अलग मज़ा होता है। लेकिन हाँ मजबूरियाँ भी हैं क्योंकि सर्विस का चक्कर है कि अगर बाहर सर्विस होती है तो जाना पड़ता है। ये सब चीज़ें हैं। धन्यवाद।